तोहरा खातिर अब सबके खत्म कर देम। ये सनकी प्रेमी का कहना है जो एक तरफा प्यार में इस कदर बौखला जाता है कि लड़की के घर में घुसता है और उसे चाकू से वार करके घायल कर देता है और फिर कहता भी है कि अब तोहरे खातिर हमहूँ जान देम, जिसके बाद वो चाकू से खुद को भी गंभीर रूप से घायल कर लेता है। आपको बताते चले कि लड़का पिछले करीब दो साल से लड़की के पीछे पड़ा हुआ था। लड़की को खूब परेशान करता, लड़की इसका खूब विरोध भी करती, लेकिन लड़का फिर भी नहीं माना। इसी कड़ी में उस दिन भी लड़का लड़की के साथ छेड़खानी कर रहा था और लड़की मना भी करती रही, लेकिन इसी बीच लड़का लड़की को चाकू घोंप देता है। अब आपको आगे के वीडियो में बताएंगे तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। आए दिन प्रेम में पड़े आशिकों के बारे में तो बहुत सुन रहे हैं, कोई किसी के लिए जान दे रहा है तो कोई किसी की जान ले रहा है। कुछ ऐसा ही मामला बिहार के कैमूर जिले से प्रकाश में आया है, जहां सनकी आशिक युवती के घर में जाकर उसे चाकू घोंप के खूब घायल कर देता है और उसके बाद वह खुद को भी चाकू से घायल कर लेता है। दरअसल मामला यह है कि लड़का कई दिनों से लड़की को खूब परेशान कर रहा था। इसी बीच गुरुवार को लड़का छत के सहारे से लड़की के घर में घुस जाता है और उसके साथ छेड़खानी करने लगता है। लड़की जब इसका विरोध करती है तो लड़का उस लड़की के ऊपर ताबड़तोड़ कई जगह चाकू से वार करता है। चाकू लड़की के पेट और गले में लग जाता है। ये मामला मोहनिया थाना क्षेत्र के भरतपुर गांव का है और ये दोनों लड़के और लड़की उसी गांव के रहने वाले हैं। दोनों का घर भी आमने सामने ही है। जब इसकी सूचना लड़की के घर वालों को पता चली तो वो लड़की को मोहनिया अनुमंडलीय अस्पताल लेकर गए। वहां पे इलाज होने के बाद लड़की ठीक नहीं हुई तो उसे बनारस रेफर कर दिया गया। इस घटना के बाद से इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं लड़के के पिता का कहना है कि दोनों में दो साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था और ये लड़की के घर वालों को भी पता था। मैं गांव से के काम के सिलसिले से बाहर गया था, तभी मुझे पता चला तो मैं अस्पताल पहुंचा। इसके बाद मुझे कुछ नहीं पता है। वहीं लड़की के घर वालों ने मोहनिया थाने में शिकायत दर्ज करवाई है। वहीं आरोपी लड़के का नाम भोला यादव है, जो उसी गांव का रहने वाला है। पुलिस ने मामले को संज्ञान में ले लिया है और छानबीन में जुट गई है। जब थानाध्यक्ष लल्लन कुमार ने छानबीन किया तो यह पता चला कि लड़का और लड़की एक ही गांव के रहने वाले हैं। दोनों का घर आमने सामने ही है। लड़के ने पहले लड़की को चाकू घोंप के घायल कर दिया और बाद में खुद को भी चाकू घोंप लिया। जब पुलिस ने वहां के लोगों से पूछा तो सबका कहना है कि लड़का लड़की के पीछे पड़ा हुआ था, उसे खूब परेशान करता था। ये साफ तौर पर एक तरफा प्यार का मामला है। अब पुलिस ग्रामीणों के बयान के आधार पर आगे की कार्रवाई करेगी। उधर लड़का अस्पताल में भर्ती है। बिहार में भले ही पुलिस प्रशासन ये कहते थक नहीं रही है कि बिहार में अपराध कम हो गया है, लेकिन आए दिन जो मामले सामने आ रहे हैं वो तो कुछ और ही बयान कर रहा है। जैसे किसी को दिन दहाड़े गोलियां मार दी जाती है तो दिन दहाड़े ही किसी के गहने लूट लिए जाते हैं। अब आपका क्या कहना है बिहार में अपराधों को लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए Janta Junction. वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो जरूर करें। अगर यही वीडियो आप हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।